गुड मॉर्निंग, आज है 20 फरवरी मंडे और यह है intraday idea morning update, जिसमें आपको आज के लिए मार्केट का डायरेक्शन बताया जाएगा। एक बार डिस्क्लेमर जरूर रीड करें। तो आइए देख लेते हैं आज के लिए कैसा रहेगा पूरे दिन का मार्केट सेटअप। पिछले कुछ दिनों में उच्च स्तर से कमजोरी दिखाने के बाद बाजार ने 17 फरवरी को रेंज बाउंड ट्रेडिंग के बीच बिकवाली का दबाव जारी रखा और सभी क्षेत्रों में सुधार और कमजोर ग्लोबल इंडिकेशन के कारण आधे प्रतिशत की गिरावट के साथ दिन बंद हुआ। बीएसई सेंसेक्स 317 अंक गिरकर इकसठ हजार तीन पर आ गया, जबकि nifty पचास बानवे अंक गिरकर सत्रह हजार नौ सौ चवालीस पर आ गया। सात बजे की क्लोजिंग के हिसाब से sgx nifty ट्रेड कर रहा पॉजिटिव पैंतीस पॉइंट्स सत्रह हजार नौ सौ चौंसठ के लेवल पे एंड ग्लोबल मार्केट भी फ्लैट नेगेटिव क्लोज हुए। मिले जुले डेटा का सेगमेंट है कि अपना इंडियन मार्केट फ्लैट ओपन होने की संभावना है। एस एंड पी 500 शुक्रवार को माइक्रोसॉफ्ट और एनवीडिया द्वारा तौले गए निचले स्तर पर समाप्त हुआ क्योंकि निवेशकों को चिंता थी कि इन्फ्लेशन और एक मजबूत अमेरिकी अर्थव्यवस्था फेडरल रिजर्व को अधिक ब्याज दर में बढ़ोतरी के लिए गति प्रदान कर सकती है। एस एंड पी पाँच सौ शून्य दशमलव दो आठ परसेंट की गिरावट के साथ सत्र के अंत में चार हजार उनासी दशमलव शून्य नौ अंक पर बंद हुआ। नैस्डैक शून्य दशमलव पाँच आठ परसेंट गिरकर ग्यारह हजार सात सौ सत्तासी दशमलव दो सात अंक पर आ गया, जबकि डॉव जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज शून्य दशमलव तीन नौ परसेंट बढ़कर तैंतीस हजार आठ सौ छब्बीस दशमलव छह नौ अंक हो गया। फ्राइडे को nifty में डेली चार्ट पर लंबे ऊपरी और निचले विक्स के साथ छोटे आकार की बेरिश कैंडल बन गई। तकनीकी रूप से यह पैटर्न उच्च से बाजार में मामूली उलटफेर का संकेत देता है। मामूली डिग्री सकारात्मक चार्ट पैटर्न जैसे हाई टॉप और बॉटम्स डेली चार्ट पर जारी रहे और वर्तमान कमजोरी एक नए हाई बॉटम के गठन के अनुरूप हो सकती है। मौजूदा कमजोरी ने अभी तक बाजार की निकट अवधि की अपट्रेंड स्थिति को नुकसान नहीं पहुंचाया है और हम आने वाले सप्ताह में लगभग 17,800 स्तरों के निचले सपोर्ट के पास से खरीदारी की संभावना की उम्मीद करते हैं। ऊपर लेवल पर 18,150 का क्षेत्र एक रेजिस्टेंस का कार्य कर सकता है। व्यापक बाजारों ने भी बेंचमार्क के अनुरूप कारोबार किया क्योंकि nifty मिड कैप 100 इंडेक्स शून्य दशमलव आठ प्रतिशत गिर गया और स्मॉल कैप 100 इंडेक्स कमजोर शून्य दशमलव छह प्रतिशत गिर गया। मंथली ऑप्शन चैन के बेस पर हमने एक दशमलव एक सात करोड़ कॉन्ट्रैक्ट्स के साथ 18,000 स्ट्राइक पर अधिकतम कॉल ओपन इंटरेस्ट देखा है, जो आने वाले दिनों में nifty के लिए एक महत्वपूर्ण स्तर हो सकता है। इसके बाद 18,000 और 18,500 स्ट्राइक पर राइटिंग के साथ 18,100 स्ट्राइक, फिर 18,700 स्ट्राइक था। एंड अधिकतम पुट ओआई 18,000 स्ट्राइक पर देखा गया, जिसमें उनहत्तर दशमलव एक सात लाख कॉन्ट्रैक्ट्स थे, जो आने वाले दिनों में nifty 50 के लिए एक महत्वपूर्ण क्षेत्र के रूप में कार्य करने की उम्मीद है। अब nifty को 17,897 पर सपोर्ट है, इसके बाद 17,862 और फिर 17,805 पर है। यदि इंडेक्स ऊपर जाता है तो देखने के लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल 18,011 है, इसके बाद 18,047 और 18,104 हैं। nifty बैंक ने एक और दिन के लिए घाटा बढ़ाया, 500 अंक गिरकर 41,132 पर आ गया। nifty ने व्यापक बाजारों को कमजोर कर दिया है और डेली चार्ट पर कम उच्च लो पैटर्न के साथ बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न का गठन किया है।
जब तक यह इकतालीस हजार पाँच सौ के स्तर से नीचे रहता है। इंडेक्स करंट सपोर्ट इकतालीस हजार पर है और यदि यह क्लोजिंग के आधार पर इसे बनाए रखने में विफल रहता है तो यह चालीस हजार के स्तर की ओर तेजी से बढ़ेगा। अब है bank nifty कॉन्ट्रैक्ट की मंथली एक्सपायरी। bank nifty के ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट फरवरी मंथली के हिसाब से कॉल साइड इकतालीस हजार पाँच सौ कॉल ऑप्शन में इंक्रीज हुआ high open interest and put side चालीस हजार पाँच सौ पे इंक्रीज हुआ हाई ओपन इंटरेस्ट। महत्वपूर्ण पिवोट लेवल जो एक सपोर्ट के रूप में कार्य करेगा चालीस हजार नौ सौ पैंतीस पर है और उसके बाद चालीस हजार सात सौ पचासी और चालीस हजार पाँच सौ तैंतालीस है। ऊपर की ओर इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल इकतालीस हजार चार सौ उन्नीस है, इसके बाद इकतालीस हजार पाँच सौ अड़सठ और इकतालीस हजार आठ सौ ग्यारह हैं। एनएसई पर उपलब्ध अंतिम आंकड़ों के अनुसार पिछले पांच दिनों में लगातार खरीदारी के बाद विदेशी एफआईआई ने छह सौ चौबीस दशमलव छह एक करोड़ रुपए के शेयर बेचे, जबकि डीआईआई ने सत्रह फरवरी को पचासी दशमलव दो नौ करोड़ रुपए के शेयर बेचे। यस्टरडे इंडिया विक्स, जो अगले तीस दिनों में अपेक्षित बाजार की अस्थिरता को मापता है, एक दशमलव चार सात प्रतिशत बढ़कर तेरह दशमलव शून्य आठ के स्तर पर पहुंच गया। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने बीस फरवरी के लिए अपनी एफ एंड ओ प्रतिबंध सूची में अंबुजा सीमेंट्स और इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस को बरकरार रखा है। एफ एंड ओ खंड के तहत प्रतिबंधित प्रतिभूतियों में वे कंपनियां शामिल हैं जहां डेरिवेटिव अनुबंध बाजार की व्यापक स्थिति सीमा के पचानवे प्रतिशत को पार कर चुके हैं। intraday स्टॉक्स का video pin comment and description में दिया है, आप देख सकते हैं। प्लीज वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video. Happy trading.